फ्रेंड्स, VB Garden में आपका स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आज मैं शेयर करूंगी आपसे Croton प्लांट की केयर, क्योंकि सर्दी अभी जो है बहुत ज़्यादा पड़ रही है, मगर थोड़े दिनों के बाद जो है मौसम थोड़ा ठीक हो जाएगा, सर्दी कम हो जाएगी और इनका जो ग्रोइंग पीरियड है वो स्टार्ट हो जाएगा, अच्छे से ग्रो करने लग जाएंगे। और कैसे इनकी केयर करें सर्दियों के एंड में और जो आने वाला सीज़न है, इनका ग्रोइंग पीरियड है, उसके लिए इनके, इनको कैसे तैयार करें, वही इस वीडियो में आपसे शेयर करूंगी। तो ये देखिए, मैं दिखा रही हूँ मेरे प्लांट पे जो है न्यू ग्रोथ हो रही है, तो इसका ये मतलब है इनका ग्रोइंग पीरियड जो है अभी आने वाला है। तो उसके लिए कैसे इनको तैयार करना है वो सभी बातें, इनको फर्टिलाइज़ करना है, वो भी बातें मैं आपसे इस वीडियो में शेयर करूंगी। तो सबसे पहले मैं दिखाती हूँ अपने प्लांट। देखिए, सर्दी के दिनों में भी बहुत ही अच्छे से ग्रो कर रहे हैं। हमारे इधर बहुत ज़्यादा सर्दी पड़ी, पड़ रही है अभी भी। सुबह शाम जो टेम्परेचर है पाँच छः हो जाता है, तो अच्छे से ये ग्रो कर रहे हैं। मगर ये देखिए, ये प्लांट दिखा रही हूँ मैं, जैसे अभी तेज़ धूप नहीं होती है, कुछ दिन बारिश भी रही है, तो इनके जो कल पत्तों का कलर है इतना अच्छे से खिल के नहीं आया, मगर आज फिर से जो है अच्छी धूप आने लग गई है, तो फिर से जो है अच्छे से ग्रो करने लग जाएंगे, लग जाएंगे। तो कैसे इनको गर्मियों के लिए तैयार करें, तो सबसे पहले देखिए ये आप मेरे प्लांट देख रहे होंगे कि इन इनके जो पत्ते हैं बिल्कुल जो है शाइनी हैं। तो इनको मैंने क्या किया है, तो जैसे ही सुबह आपको लगे कि धूप है सर्दी के दिनों में, जैसे जनवरी अभी एंड हो रहा है, तो आप इनके जिस दिन सुबह धूप आपको दिखे तो आप स्प्रे बॉटल में पानी भर के अपने जो Croton के प्लांट हैं उनको अच्छे से जो है इनके लीफ को साफ़ कीजिए, उनके पत्तों पर स्प्रे कीजिए, जो डस्ट वगैरह होगी वो साफ़ हो जाएगी। इतना ही इनको अच्छे से धोना है कि गमले में ज़्यादा पानी ना जाए, पत्तों पर ही पानी ज़्यादा गिरे। तो ये देखिए, इस तरीके से मैंने अपने प्लांट के पत्तों को ऑलरेडी ही धो लिया था, मगर आपको दिखाने के लिए फिर से मैं इनको धो रही हूँ। तो दूसरा काम क्या करना है, आपने अभी अपने प्लांट को जो है फर्टिलाइज़ करना है, क्योंकि इनकी जो ग्रोथ का पीरियड, ये देखिए मैं दिखा रही हूँ आपको, इन इनके ग्रोथ का पीरियड शुरू हो गया, तो अभी इनको जो है फर्टिलाइज़र की ज़रूरत होगी। तो आप इनको जो है जनवरी एंड में या फरवरी के फर्स्ट वीक में आप इनको फर्टिलाइज़र दे सकते हैं। और मैंने इस प्लांट को जो है आज ही वर्मी कंपोस्ट दो तीन मुट्ठी इसके गमले में डाला हुआ है और अच्छे से गुड़ाई करके पहले तो फिर मैंने इसके गमले में वर्मी कंपोस्ट दो तीन मुट्ठी, जितना आपका बड़ा गमला हो उतने हिसाब से आप डाल सकते हैं। ये देखिए, इस तरीके से मैंने वर्मी कंपोस्ट डाला है और अच्छे से इसको फर्टिलाइज़ किया है। और अभी आपके भी प्लांट अच्छे से ग्रोथ, इनका जो पीरियड है वो आने वाला है, तो अच्छे से इनको जो है फर्टिलाइज़ कीजिए और गर्मियों में जी और अच्छे से ग्रोथ करेंगे। ज़्यादा फर्टिलाइज़र की ज़रूरत नहीं होती है इनको, मगर फिर भी अभी ग्रोथ का पीरियड आने वाला है तो इनको आप अच्छे से अभी फर्टिलाइज़ कर सकती हैं तो आने वाले सीज़न में ये अच्छे से ग्रोथ करेंगे Croton के प्लांट। तो बात करूँ कि आप इसकी कटिंग लगा सकते हैं इस समय, अभी जैसे जनवरी एंड है या फरवरी आने वाला है, स्प्रिंग सीज़न आने वाला है, तो आप इसकी कटिंग भी लगा सकते हैं। जहाँ नर्सरी से इसका प्लांट लाना चाहते हैं तो वो भी ला सकते हैं, क्योंकि अभी इनका ग्रोइंग पीरियड आने ही वाला है दस पंद्रह दिन के बाद में। फरवरी जैसे जनवरी एंड होगा, फरवरी आएगा, तो जब स्प्रिंग सीज़न स्टार्ट होगा तो आप इसकी कटिंग भी लगा सकते हैं। नया प्लांट नर्सरी से लाना चाहते हैं तो वो भी आप फरवरी में या मार्च में ला सकते हैं और इनको कोई ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं होगी। वही वेल ड्रेन मिट्टी में ग्रो कीजिए और ज़्यादा पानी इनको नहीं देना है, पानी इतना ही देना है कि इनकी जो मिट्टी है वो हल्की सी मॉइस्ट रहे, जो मैं हर बार आपसे शेयर करती हूँ। और ये देखिए मैं अभी भी दिखाऊंगी अपने गमले की मिट्टी। ये देखिए इस तरीके से हल्की सी मिट्टी मॉइस्ट है। मैंने अभी इनके जो पत्तों पर जो है दो बार स्प्रे बॉटल से स्प्रे स्प्रे किया है कि इनके पत्ते अच्छे से साफ़ हो जाएं। फिर भी थोड़ा सा बहुत पानी गमले में गिरा है। ज़्यादा पानी मैं इनको कभी भी नहीं देती हूँ, तभी मेरे प्लांट है वो ख़राब नहीं होते हैं। Croton के प्लांट हमेशा ज़्यादा पानी से ही ख़राब होते हैं और कभी ये ख़राब नहीं होता है। और दूसरा काम आपने क्या करना है कि क्योंकि सर्दी अभी बहुत पड़ रही है तो कोहरे से बचाना है इनको और ऐसी जगह रखना है कि इन पर डायरेक्ट जो कोहरा वगैरह होता है, जो सुबह शाम कोहरा पड़ता है, वो इन पर ना पड़े और साथ में जो है अच्छी ब्राइट लाइट इनको मिले। जहाँ कुछ अगर धूप भी आती है तो धूप भी इनको कुछ एक आधे घंटे की धूप भी मिल जाए तो और अच्छे से ये ग्रो करेंगे। इतना ही आपने इनका ध्यान रखना है इन दिनों और ये अच्छे से चलते रहेंगे और इनकी कोई ज़्यादा केयर नहीं है। कुछ दिनों की बात है तो फिर इनका जो ग्रोइंग पीरियड है वो भी स्टार्ट हो जाएगा। तो फ्रेंड्स ये थे कुछ Croton की केयर जनवरी एंड में जहाँ जो इनका ग्रोइंग पीरियड आने वाला है उसके लिए कैसे आप इनको तैयार कर सकते हैं। तो अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगेगा तो इसको लाइक कीजिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। तो thank you friends video को देखने के लिए। वीडियो आपको कैसा लगा comment करके ज़रूर बताइएगा और फिर मिलते हैं किसी नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए बाय, हैप्पी गार्डनिंग।